Xiaomi Mi UI 14 इन शानदार फीचर के साथ 27 फरवरी को लॉन्च होगा। Xiaomi का नया UI सभी Xiaomi और Redmi यूजर के लिए एक बड़ी खुशखबरी। Xiaomi इस सप्ताह के अंत में भारत में अपना नवीनतम custom user interface Mi UI को पेश करेगी। Xiaomi का यह नया कस्टम यूजर इंटरफेस एंड्रॉयड 13 पर आधारित होगा। इसके साथ ही इसमें कई शानदार फीचर और update को शामिल किया गया है। कंपनी 27 फरवरी को भारत में Xiaomi 13 Pro को लॉन्च करेगी, जिसमें miui 14 पहले से ही शामिल होगा। miui update अगले सप्ताह भारत में आधिकारिक हो जाएगा और इसके साथ ही Xiaomi और Redmi phone उपभोक्ताओं को अपने फोन में नवीनतम फीचर का लाभ मिलेगा। Xiaomi ने एक इंडिया एक्सक्लूसिव अनुभव प्रदान करने का संकेत दिया है, जिसका अर्थ यह होगा कि भारत के Xiaomi और Redmi उपभोक्ताओं को कुछ नए और विशिष्ट फीचर का लाभ मिलेगा। परंतु यह फीचर क्या हो सकते हैं, कंपनी ने अभी तक इसका खुलासा नहीं किया है। नया miui 14 में क्या होगा खास? Xiaomi ने नए UI की परफॉर्मेंस के साथ डिजाइन में भी बदलाव किए हैं। नए UI में miui Photon engine को शामिल किया गया है, जो कि एंड्रॉइड कर्नल पर काम करता है। इसकी मदद से थर्ड पार्टी डेवलपर को आसान और ज्यादा पावर एफिशिएंसी ऐप बनाने में मदद मिलती है। इस नए UI में सिस्टम मेमोरी फुटप्रिंट्स को काफी कम किया गया है, जिसका अर्थ है कि अब यूजर को पहले से कम प्री लोड ऐप मिलेंगे और जो मिलेंगे उन्हें हटाया भी जा सकता है। सिर्फ आठ ऐप ऐसे होंगे जिन्हें अनइंस्टॉल नहीं किया जा सकेगा। नए UI के साथ आइकन और विजुअल में भी बदलाव किया जा सकता है, यानी आपको अब ज्यादा कस्टमाइजेशन मिलेंगे। साथ ही आप अपने पसंद के हिसाब से आइकन का साइज कम या ज्यादा कर पाएंगे। नए UI में भी नोटिफिकेशन मैनेजमेंट में भी कई बड़े बदलाव किए गए हैं। कंपनी का दावा है कि नए UI के साथ AI फीचर भी शामिल किए गए हैं, जो कि UI की मदद से इमेज के टेक्स्ट को अलग किया जा सकता है। अब आप documents scan, translate, spam call को फिल्टर करने जैसे काम आसानी से कर सकते हैं। अभी तक कंपनी ने miui को सपोर्ट करने वाले स्मार्टफोन की लिस्ट जारी नहीं की है, परंतु उम्मीद लगाई जा रही है कि निम्नलिखित स्मार्टफोन को miui 14 update का लाभ मिलेगा, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। गाइज, ये miui 14 की update कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा, और नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर चाहिए ये भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। गाइज, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।